Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो आज इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 147 को आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैंने 146 क्वेश्चन तक का जो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में आके देख सकते हो। आपको 100 प्लस इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर में जो TET exam में जो मैथ के क्वेश्चन आपसे पूछे गए, TET ही नहीं बल्कि अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव exam में अगर आपके टॉपिक रहते हैं, बिलीव करिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। ये जो हमारा प्लेलिस्ट आप तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा सेशन। दोस्तों आज का जो क्वेश्चन है वो हमने ज्योमेट्री से लिया हुआ है। किस तरीके से आपके क्वेश्चन ट्रायंगल बेस्ड और चक्रीय समचतुर्भुज जिसकी हम बात करते हैं, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल और अदर भी ऐसे ज्योमेट्री के टॉपिक है जो मोस्टली आपसे हर किसी भी TET, TET exam हो या फिर कोई भी कॉम्पिटेटिव exam हो वहाँ आपसे पूछे जा सकते हैं। आप जाके हमारे प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ साथ आप हमारे बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली जो वीडियो को नोटिफिकेशन है आपके पास सबसे पहले पहुंचता है। जैसा कि आप लोगों को पता है, जो TET exam की हम बात करें तो आने वाला जो TET exam आपका UPTET का रहने वाला है, तो आप अपनी प्रिपरेशन में आप लग जाइए। देख लीजिए किस तरीके के आपसे स्टेट वाइज जो exam होते हैं, मैथ के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसा आपका लेवल वहाँ पे रहता है। तो क्वेश्चन नंबर 147, तो चित्र में A B is equal to B C given है क्वेश्चन में, ठीक है, और एंगल ए बी सी का जो वैल्यू वो 90 डिग्री है, तो आपको एंगल बी सी डी का मान बताना है आपको। तो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे लिख रखा है, जैसा आपको प्रेफर करता है उसके अकॉर्डिंग आप इसको रीड कर सकते हो। तो देखिए एंगल ए बी सी की जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे 90 डिग्री दे रखी है। साथ साथ क्वेश्चन में आपसे बोला गया है जो ए बी है वो किसके आपके इक्वल है, बी सी के। जो ए बी का जो वैल्यू है वो बी सी के इक्वल है, यानी कि बात करते हैं जो इस ट्रायंगल की ए बी सी की, ट्रायंगल ए बी सी में जो अपोजिट साइड है वो आपके यहाँ पे क्या हो चुकी है, सेम हो चुकी है। अगर आपकी अपोजिट साइड किसी भी ट्रायंगल में सेम होती है दोस्तों, इसका मतलब क्या होता है, वो आपका एक समबाहु त्रिभुज यानी कि आइसोलेसिस ट्रायंगल आपका वहाँ पे हो जाता है। उसका मतलब क्या है, इसके जो अपोजिट एंगल हैं, इसके जो अपोजिट एंगल रहेंगे ये भी आपके यहाँ पे सेम हो जाएंगे। ओके, सेम हो जाएंगे। तो मैं इसको मान लेता हूँ ये हमारा एंगल हो गया एक्स और ये भी हमारा एक्स हो गया, because जो अपोजिट एंगल होते हैं वो आपके सेम हो जाते हैं समबाहु त्रिभुज में। अब आप लगाइए इसमें angle sum property in triangle ABC, in triangle ABC और वाई किससे करेंगे आप सॉल्व, इसे एंगल सम प्रॉपर्टी से। किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का जो सम होता है वो आपका nine ninety plus is equal to one eighty degree, one eighty degree के यहाँ पे इक्वल हो जाता है। Simply you can solve this equation x x two x और वन एट्टी माइनस का नाइन्टी डिग्री, तो two x is equal to आपका यहाँ पे नाइन्टी आ गया, और जो आपका एक्स का वैल्यू है वो आपका रहेगा नाइन्टी बाई टू यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री आपके यहाँ पे एक्स की वैल्यू रहेगी। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया बी सी डी, ये जो एंगल है रेड वाला, ये एंगल आपको यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। तो आपने एक्स का वैल्यू निकाल लिया, एक्स का वैल्यू यानी कि ये जो एंगल है आपका ये 45 आ गया और ये वाला एंगल भी आपका 45 आ गया। अब हमें चाहिए कौन सा, बी सी डी। अब हम यहाँ पे यूज करेंगे बाय लीनियर पेयर इक्वेशन से। लीनियर पेयर ऑफ एंगल आपको I know आपको पता होगा, अगर कोई भी स्ट्रेट लाइन होती है, मैं आपको समझाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ, अगर कोई भी स्ट्रेट लाइन होती है, इस पर कोई भी रे स्टैंड होता है, इससे जितने भी आपके एंगल क्रिएट होते हैं उन सब का जो सम रहता है बच्चों वो आपका 180 डिग्री के बराबर रहता है। ओके, जितने भी एंगल यहाँ पे क्रिएट होंगे। अब देखो यहाँ पे एक लाइन आपका ये जा रहा है, ए बी ए डी आपकी स्ट्रेट लाइन है, इस पर एक रे स्टैंड है सी बी, ये एंगल आपका यहाँ पे एक्स है और आपको बी सी डी वाला एंगल आपको यहाँ पे बताना है, ये एंगल आपको यहाँ बताना है और आपने एक्स का वैल्यू 45 डिग्री यहाँ से निकाल चुके हो। तो जो एक्स का वैल्यू 45 है और ये सी, तो आप यहाँ लिखोगे by linear pair angle B C D plus X is equal to 180 degree. By linear pair अगर स्ट्रेट लाइन पे कोई रेजिस्टेंट होती है उससे जितने भी आपके एंगल क्रिएट होते हैं उन दोनों एंगल का जो सम होता है वो आपका 180 डिग्री के बराबर होता है। तो angle B C D is equal to 180 minus का 45 डिग्री आपका यहाँ पे हो जाएगा। जब आप माइनस करोगे तो you will get 135 degree आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो एंड आई होप आपको सब कुछ यहाँ समझ आ गया होगा। सिंपल सी कैलकुलेशन सी, अपोजिट साइड इक्वल थी तो अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे, इक्वल वाले मैंने एक्स मान लिए, एंगल से प्रॉपर्टी से मैंने एक्स का वैल्यू 45 निकाल लिया, हमें चाहिए था B C D, by linear pair हमने लगा लिया, बाई लीनियर पेयर जो एंगल का सम होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। यहाँ पे हमारे सिर्फ दो क्रिएट हो रहे हैं, कहीं कहीं ऐसा भी हो जाता है लीनियर पेयर पे तीन एंगल भी बन जाते हैं। जितने भी एंगल आपके स्ट्रेट लाइन पे क्रिएट होते हैं उन सब का सम आपका 180 डिग्री के बराबर रहता है। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को वापस से आप प्ले करके समझ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video. इसका जो ऑप्शन था वो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो गया था। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।